नमस्कार, मैं जयती मिश्रा एवन स्पेशल में आपका स्वागत करती हूँ। कोरोना काल में अब औद्योगिक गतिविधियाँ शुरू होने लगी हैं। कई उद्योग अपनी गति को पकड़ने लगे हैं, लेकिन अभी भी रियल एस्टेट में सुस्ती है। इसके क्या कारण है? कब तक रियल एस्टेट बाजार को बूस्टअप मिलेगा? सरकार से उन्हें क्या उम्मीदें हैं? यही सब जानेंगे ए वन स्पेशल में। रियल एस्टेट सेक्टर देश के और प्रदेश के आर्थिक विकास की दशा और दिशा को तय करता है। जब रियल एस्टेट चलता है तो करीब 300 दूसरे ट्रेड्स को बिजनेस मिलता है, लेकिन कोरोना के इस काल में दूसरे उद्योग और व्यापार की तरह रियल एस्टेट की भी रफ्तार ठप हो गई है। बिल्डर और इससे जुड़े लोग मुश्किल दौर का फिलहाल सामना कर रहे हैं, लेकिन मुश्किल भरे समय में ही नए अवसर निकलते हैं। प्रदेश के बिल्डर्स ने वर्तमान परिस्थितियों का सामना करने के लिए एक नई रणनीति बनाई है। उनका कहना है कि सरकार का सहयोग अगर हासिल हुआ तो इसकी सफलता से लोगों को अपना घर मिल पाएगा, सरकार को राजस्व और बिल्डर्स को अपना बिजनेस भी मिलेगा। रियल एस्टेट के वर्तमान परिदृश्य और भविष्य की दशा और दिशा पर क्रेडाई Rajasthan के चेयरमैन गोपाल गुप्ता से खास बातचीत की हमारे संवाददाता बीके शर्मा ने।
रोटी, कपड़ा और मकान आदमी की प्राथमिक ज़रूरतें हैं, लेकिन जब मकान बनते हैं तो आम आदमी के लिए रोटी कपड़ा का भी इंतज़ाम होता है, क्योंकि इसके व्यवसाय से हजारों लाखों लोग जुड़े हुए हैं। कोरोना काल में रियल एस्टेट सेक्टर को एक बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन इसमें कई नए अवसर भी है। इस पर और बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं क्रेडाई Rajasthan के चेयरमैन गोपाल गुप्ता। गुप्ता जी, सबसे बड़ी ये चुनौती ये है कि पहले से मंदी का दौर था रियल एस्टेट में, और अब ये कोरोना काल के ढाई तीन महीने, तो अब आगे कितनी बड़ी ये चुनौती है और इससे बाहर निकलने का कोई उपाय आपने सोचा है?
मैं एक बात कहना चाहूँगा A1TV के माध्यम से कि जब भी कोई चुनौती आती है तो नए अवसर पैदा होते हैं और चुनौती को जो अवसर मान के काम करता है वो सफल होता है। मैं 1976 से काम कर रहा हूं इस सेक्टर में। 76 में कानून आया शहरी भूमि अधिकतम सीमा अधिनियम, लगा कि अब ये काम पूरी तरह बंद हो जाएगा, जमीन सरकार ले लेगी, तो भविष्य में इस सेक्टर का कोई भविष्य नहीं होगा। लेकिन हमने प्रयास किया और उस सेक्शन 20 के अंदर राज्य सरकार को बताया कि सर सहकारी समिति के माध्यम से विकास करने पर टाउनशिप बनती है, लोगों को मकान मिलते हैं। उसका परिणाम ये हुआ कि आज Jaipur शहर के चारों ओर पाँच हजार से अधिक कॉलोनी डेवलप हुई हैं, जिसमें 20 लाख से अधिक लोग निवास कर रहे हैं। कल्पना कीजिए अगर ये मकान नहीं बने होते तो आज किराए की हालत क्या होती, सामान्य जन को रहने को जगह नहीं मिलती। इसी प्रकार 91 में जब बाबरी मस्जिद वाली घटना घटी तो Jaipur शहर में बड़ी भयंकर कर्फ्यू लगा। वर्तमान कर्फ्यू से 100 गुना अधिक टाइट था। न सब्जी आ पा रही है, न खाद्य सामग्री, न बच्चों के दूध और न बीमार की दवाई। उस स्थिति में, स्थिति में भी मैंने हिम्मत बताई मेरे साथियों को कि इस चुनौती को अवसर मानो। परिणाम यह हुआ, मेरा मानना यह था कि जो चार दीवारी के बीच में लोग परेशान हो रहे हैं वो अपने बच्चों के भविष्य सुरक्षा के लिए बाहर निकलेंगे और निश्चित रूप से मेरा आंकलन सही सिद्ध हुआ। और उसके बाद बड़ी तेजी आई, बूम आया, उसकी पुनरावृत्ति मैं दोबारा देख रहा हूं। आज Jaipur शहर में हम बात करें पांचों डिवीजन की Rajasthan में, Udaipur, जोधपुर, बीकानेर, Ajmer, इन सब डिवीजन में जहां पर मल्टी स्टोरी अपार्टमेंट थे वहां पर इस महामारी ने पांव नहीं पसारे। क्यों? कि अपार्टमेंट के गेट पर सुरक्षा के प्रावधान है, सब्जी वाला आ रहा है उसकी चेक किया जा रहा है, जांच पड़ताल के बाद उसको अलाउ किया जा रहा है, दूध वाले की जांच पड़ताल की जा रही है, परिसर में रहने वाले लोगों को जागरूक करके अवेयर किया जा रहा है। दूसरी ओर जो चार दीवारी में लोग थे, एक एक मकान में 20-30 परिवार रह रहे थे, वो ज्यादा तकलीफ पर है। आज मेरा मानना यह है कि वो बाहर निकल के आएंगे। जैसा आपने कहा रोटी कपड़ा मकान प्रायोरिटी है। देखिए आजादी के बाद में और रोटी पेट भरने लायक कमाना मुश्किल नहीं है, लेकिन एक सम्मानपूर्वक जीना अगर कोई चाहता है थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी। आज आपने देखा होगा लॉकडाउन के दौरान धार्मिक संस्थाओं ने सभी जो पिछड़े लोग थे, गरीब लोग थे, तकलीफमंद लोग थे, उनको भोजन दिया, साधन दिया, जीवन यापन में मदद की। और अब स्थिति यह है, इकोनॉमी पूरी तरह डिस्टर्ब हो चुकी है, Rajasthan के नहीं, हिंदुस्तान के नहीं, पूरे विश्व की इकोनॉमी। आज व्यक्ति के सामने कुल तीन प्रायोरिटी हैं।
लग्जरी गाड़ी no priority, luxury jewellery no priority, luxury कपड़े नो प्रायोरिटी। उसकी पहली प्रायोरिटी है कि मेरे बच्चों को दोनों टाइम खाना मिले। सेकंड प्रायोरिटी है, उसकी प्रायोरिटी यह है उसके बच्चों को सुरक्षित रहने को मकान मिले। तो पिछले 4 मई से जब से राज्य सरकार ने छूट प्रदान की है, तब से मैं देख रहा हूं कि हमारी इंक्वायरी इतनी बढ़ चुकी है। हमारे जो क्रेडिट के मेंबर है 280, वो निरंतर उनको मैंने कह रखा है आप सुरक्षा का ध्यान रखिए, मजदूरों की सुरक्षा का, उनके देखभाल का, तो उनके पूरा थर्मामीटर से चेकअप किया जाता है, आने वाला पूरा ध्यान रखा जाता है। अब एक नया कंसेप्ट डेवलप होने जा रहा है, वर्क फ्रॉम होम। अब आदमी आने वाले समय में अधिकतर काम घर पे करेगा, तो ऐसे आवासों की डिमांड बढ़ेगी, मांग बढ़ेगी, जहां पर रहने के साथ परिवार के लिए सुख सुविधा हो, क्लब है, डिपार्टमेंट स्टोर है, बुजुर्गों के लिए लाइब्रेरी है, स्विमिंग पूल है, और रोजगार पूरक व्यक्ति के लिए घर में बैठ के काम करने के लिए अलग से ऑफिस हो। आज अपने बेडरूम में सोफे में लेट करके वो काम नहीं कर पाएगा। तो आने वाला वक्त बड़ा उज्जवल है। मैं बड़ा आशावादी हूं कि सरकार भी बड़ी हमारी सहानुभूति विचार कर रही है। खासकर गहलोत साहब एक ऐसे मानवीय दृष्टिकोण व्यक्ति है और इनको देवी शक्ति प्राप्त है। 11 मार्च को हिंदुस्तान में सबसे पहले धार्मिक स्थलों पर और शैक्षणिक संस्थानों पर किसी ने सम्मानपूर्वक ढंग से प्रतिबंध लगाया, वो Rajasthan था। It was the vision of our chief minister Ashok Gehlot साहब। उन्होंने पता नहीं कौन सी देवी शक्ति है जो उनको अग्रिम आकर के चेतना देती है, प्रेरित करती है और उससे प्रेरित होकर निर्णय करते हैं।
अच्छा, आपने मुख्यमंत्री की बात की है तो आप अब मांग भी की है आपकी तरफ से, क्रेडाई Rajasthan की ओर से, कि यदि स्टैम्प ड्यूटी में रियायत दी जाए, एक फार्मूला भी सुझाया है कि उसको दिसंबर तक उसमें कटौती की जाए, पहले तीन महीने में एक अलग स्लैब है और बाकी और दूसरा स्लैब है, तो इससे कितना बेनिफिट होगा? और लेकिन क्योंकि इस समय सरकार के पास एक बड़ी चुनौती राजस्व की भी है, क्योंकि राजस्व में कटौती हुई है, जीएसटी में कटौती हुई है, ऐसे में उसको दूसरे जो लाभकारी योजनाएं हैं, जनोपयोगी योजनाएं हैं, उनके लिए राजस्व चाहिए। यदि कटौती होगी तो कैसे काम होगा?
देखिए, दो प्रकार के व्यापार होते हैं कि मैं एक पूरे दिन में एक आइटम सेल करूं दस हजार का और हजार में कमाई कर लूं। दूसरा व्यापारी क्या करता है, आपको ध्यान हो जब हिंदुस्तान पाकिस्तान बना और शरणार्थी पुरुषार्थी यहां पर आए, दुकान से चीनी खरीद करके भाव के भाव बेच दिया करते थे, मार्जिन कम था, केवल वो कट्टा बेच करके उसमें कमाई करते थे। आज स्थिति ये, सरकार ज़्यादा टैक्स लगा करके कमाई करना चाहती है या ज़्यादा उत्पादन बढ़ा करके, टर्नओवर बढ़ा करके कमाई करना चाहती है। मेरा सरकार से अनुरोध ये है कि सरकार सहानुभूतिपूर्वक विचार करे। कृषि के बाद सबसे अधिक रोजगार पूरक अगर कोई व्यवसाय है वह है रियल एस्टेट। इसमें 300 इंडस्ट्रीज डिपेंड करती हैं। ये उद्योग चलेगा तो 300 उद्योग धंधे सरकार को रॉयल्टी, जीएसटी, स्टाम्प ड्यूटी, इतनी आय बढ़ेगी। तो मैं माननीय मुख्यमंत्री से एक बात करना चाहूंगा कि चाणक्य ने एक बात कही थी, टैक्स उतना लगाइए जिस प्रकार मधुमक्खी फूल का रस चूसती है, लेकिन फूल की खूबसूरती खत्म नहीं होती है। वो शहद लेके जाती है लेकिन फूल की मूल्यता बना रहे। तो आप इतने टैक्स लगाइए हम जिंदा रह सकें। खास करके मैं ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा आपके टीवी के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री महोदय का, जो जनहित की बात को सुनते हैं, समाधान करते हैं। मान्यवर, 2009 में आपने गरीबों को मकान देने के लिए अफोर्डेबल हाउसिंग पॉलिसी बनाई और आपने low income group, medium income group के लिए आपने पचास रुपये स्टैम्प ड्यूटी की। लेकिन हमारा दुर्भाग्य है, जब सत्ता परिवर्तन होता है तो नई सरकार पुरानी सरकार की नीति में बदलाव करना चाहती है और वही हुआ। 2015 में इस स्कीम का नाम बदल करके मुख्यमंत्री जन आवास योजना कर दिया गया और जो स्टाम्प ड्यूटी पचास रुपए थी, सौ रुपए थी, उसे आपने कर दिया तीन परसेंट। तो जिस व्यक्ति को पहले पचास रुपए देना पड़ता था, बेचारा रिक्शे वाला है, तांगे वाला है, DAILY वेतन भोगी व्यक्ति है, उस बेचारे को तीन परसेंट, आठ लाख का मकान है, चौबीस हजार रुपये मार गई। मैं कहना चाहता हूं, पहले चरण में माननीय मुख्यमंत्री जी, आप जो अफोर्डेबल हाउसिंग के बेचारे खरीदार हैं, जो उसके प्रति सहानुभूति विचार कीजिए। देखिए, स्टाम्प ड्यूटी आप कम करेंगे उसका लाभ हमको नहीं मिलेगा, अंततोगत्वा लाभान्वित क्रेता होगा। तो मेरा निवेदन है, आठ अप्रैल को मैंने निवेदन किया मुख्यमंत्री महोदय को और उन्होंने बड़ी सहानुभूति दिखा करके हमारी बात को सुना। भास्कर सामंत साहब, जेडीसी धारीवाल साहब को हमारा ऑनलाइन बातचीत करके उन्होंने हमारी बात को वहां तक पहुंचाया और अनेक ऑर्डर निकाले। मानचित्र अनुमोदन शुल्क में रियायत दे दी, बेटरमेंट लेवी में हमको काफी रियायत दे दी और रेरा में सबसे अधिक जो कंप्लायंस का टाइम था उससे बढ़ा करके उन्होंने एक साल एक्सटेंड कर दिया।
सर, अभी Rajasthan में क्या स्थिति है? जो कमर्शियल और रेजिडेंशियल दोनों कितने प्रोजेक्ट अभी पेंडिंग है या रेडी टू सेल है? अपकमिंग प्रोजेक्ट की क्या स्थिति है?
आपने बड़ा अच्छा पूछा प्रश्न। तीन प्रकार के प्रोजेक्ट हैं, नक्शे अप्रूव्ड है, अभी काम चालू नहीं हुआ है।
काम लगभग कंप्लीशन की ओर है। और तीसरा, भविष्य में पाइपलाइन में है प्रोजेक्ट। जो पाइपलाइन प्रोजेक्ट हैं, मैं ये मान के चलता हूँ आने वाले छः से आठ महीने में उन पे लोग विचार कम करेंगे। भविष्य में पब्लिक सेंटिमेंट देख करके उसके बाद नए प्रोजेक्ट आएँगे। जो प्रोजेक्ट अप्रूव्ड हैं उनके सामने दिक्कत आ रही लेबर की समस्या की और राजनीतिक प्रतिस्पर्धा में अधिक मजदूर कौन भेजता है, अधिक श्रमिक कौन लेके आता है। राज्यों में एक प्रतिस्पर्धा हो गई और ट्रेनें लगा करके आपने मजदूर भेज दिए। जिन मजदूरों को तीन महीने से हम बैठा खाना खिला रहे हैं, उनके देखभाल कर रहे हैं, और जब काम करने टाइम आया, इधर आपने लॉकडाउन खोला, उनको आपने भेज दिया, तो हमारे सामने चुनौती आ रही है मजदूरों की, श्रमिकों की। तो सरकार इस पर विचार करे।
आपने एक और बात कही कि इस समय जो इंडिपेंडेंट विलाज हैं या खुद के मकान हैं, उनकी जगह मल्टी स्टोरी जो अपार्टमेंट्स हैं वो ज़्यादा सुरक्षित है कोरोना काल में। तो क्या ये माना जाए कि आने वाला समय मल्टी स्टोरी अपार्टमेंट्स का है?
बिल्कुल सही कहा आपने कि मैंने कहा ना कि पब्लिक सेंटिमेंट बदल रहा है। आदमी हमेशा कोशिश कर रहा है कि मैं सुरक्षित रहूँ। Luxury apartment, villas, farm houses, इनमें थोड़ी कमी आएगी। छः महीने बाद लोग महसूस करेंगे, जब डर निकल जाएगा, वैक्सीन आ जाएगा। आज पहली उसकी प्रायोरिटी यह है कि मैं ऐसी जगह निवास तलाश करूँ जहाँ मेरे परिवार की सुरक्षा हो, ऑन कॉल पूरी सुरक्षा मिल जाए। तो मल्टी स्टोर अपार्टमेंट नियमों के अनुसार बनते हैं और वहाँ रहने वाले लोग इस बात का प्रमाण है कि they have been more safe. तो आने वाले टाइम में रेडी टू मूव मकानों की प्रायोरिटी होगी, या जो अति शीघ्र पूरे होने वाले हैं उन मकानों पर आकर्षण बढ़ेगा, मेरा मानना ऐसा है।
तो ये है क्रेडाई Rajasthan के चेयरमैन गोपाल गुप्ता। इन्होंने वर्तमान परिस्थितियों में रियल एस्टेट की स्थिति पर हमसे बात की।